आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is refers to the pie chart and answer the given question. Distribution of the total number of boots sold of five different brands. Total number of boots sold is equal to 800. तो यहाँ पे ये जो pie chart है ये रिप्रेजेंट कर रहा है total number of boots जो सोल्ड किए गए हैं फाइव डिफरेंट ब्रांड के, उनका डेटा इन परसेंटेज, और हमें बता रखा है कि टोटल नंबर ऑफ बूट जो सोल्ड किए गए हैं वो कितने हैं, 800 है। क्वेश्चन हमसे यहाँ पे पूछा गया है what is the difference between the total number of boots sold of brand A and D together and that of brand B and E together. तो सबसे पहले तो यहाँ से हम ये निकाल लेते हैं total number of boots sold of brand A and D together is equal to brand A के कितने बूट सोल्ड किए गए हैं 16%, तो 16% ऑफ टोटल बूट्स कितने सोल्ड किए गए हैं 800, क्वेश्चन में दिया गया है, प्लस ब्रांड डी के कितने बूट सोल्ड किए गए हैं 24%, 24% ऑफ 800। यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यहाँ पे भी दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 8 को कॉमन लिया, ब्रैकेट के अंदर आ गया 16 प्लस 24, यहाँ पे इसको फर्दर सॉल्व किया तो ये कितना हो गया 8 इंटू फोर्टी, यहाँ पे इसको सॉल्व किया तो ये 320 हो गया। ठीक है, तो ए एंड डी के जो brand number of boot sold किए गए हैं वो टोटल कितने हैं 320 हैं। ओके, इसी तरीके से अब हम निकाल लेंगे total number of boots sold of brand B and E together is equal to brand B के बूट्स कितने सोल्ड किए गए हैं 18% of 800 plus brand E के कितने बूट सोल्ड किए गए हैं 20% ऑफ 800। तो यहाँ पे भी दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यहाँ पे भी दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 8 को कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा 18 प्लस 20, यहाँ से इसको सॉल्व किया तो ये हो रहा है 8 इंटू थर्टी एट, यहाँ से इसको सॉल्व किया तो ये कितना हो जाएगा 304। ठीक है, तो यहाँ से required difference is equal to 320 minus 304, तो यहाँ पे हो गया 16। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 16, जो कि ऑप्शन 2 है, तो ऑप्शन 2 16 करेक्ट आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।